तो हाई एवरीवन, I think हम लाइव आ चुके हैं एंड मैं बिल्कुल भी लेट नहीं करूंगा। फटाफट से 10 से 15 मिनट में हमें पूरा क्वेश्चन खत्म करना है ब्लैक सोल्स का। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन का वैल्यू पूछा जा सकता है, तो आप कैसे डिटरमाइन करोगे? आप देख लेना, अगर स्टैंडर्ड डेविएशन का वैल्यू दिया हुआ है, है ना, ये S D one tail two tail का वैल्यू दिया, डेट मीन्स what, दूसरा ऑप्शन है नहीं हमारे पास, यानी ब्लैक सोल्स के थ्रू ही हमें करना होगा। और मैं जिस तरीके से आपको कराऊंगा फॉर्मूला ही रहेगा, बट मैं कोशिश करूंगा आपको याद करा दूं, एक तरीके से याद कराने की आपको मैं कोशिश करूंगा, क्योंकि ये एग्जाम में पूछा ही जाना नहीं चाहिए। पहली बात तो रेयर चांसेस है, क्योंकि यहाँ से आपकी एबिलिटी कुछ टेस्ट होने वाला नहीं है, सबको पता है, सब फॉर्मूला लगाएंगे, सॉल्व करेंगे, कंप्यूटर से अपने आप ही सोल्यूशन निकल आता है। बट फिर भी खैर एग्जाम पर्पस के लिए हम फटाफट से सॉल्व करेंगे। इस क्वेश्चन में लॉजिक की उम्मीद मत करना, फटाफट से 10 से 15 मिनट में हम इसे खत्म करेंगे। देखो यहाँ पर स्टॉक का प्राइस दिया हुआ है, प्राइस ऑफ स्टॉक दिया हुआ है और एक्सरसाइज प्राइस दिया हुआ है, इसे हम स्ट्राइक प्राइस कहते हैं। ऑब्वियसली बात है, जब हम कॉल ऑप्शन लेते हैं या पुट ऑप्शन लेते हैं तो स्ट्राइक प्राइस रहता है ना, उसी प्राइस पे तो हम एक्सरसाइज करते हैं, हम वादा ले लेते हैं हम, और ये स्टॉक प्राइस आपका करंट का प्राइस हो गया। तो ये समझो ये जो स्टॉक का प्राइस है ना, ये करंट प्राइस है, और ये स्ट्राइक प्राइस जो है ना, ये फ्यूचर में जब हम कॉल एक्सरसाइज करेंगे तब ये प्राइस देंगे। तो अभी याद क्या रखना है, स्टॉक प्राइस में आपका लगता है एन डी वन और स्ट्राइक प्राइस में आपका लगेगा एन डी टू, बस इतना भी याद रखो। स्टॉक प्राइस में क्या लगेगा, एन डी वन लगेगा, स्ट्राइक प्राइस में लगेगा एन डी टू। और इसके अलावा स्ट्राइक प्राइस जो है, एक्सरसाइज प्राइस जो है, वो तो फ्यूचर का है, तो इसे हमें प्रेजेंट वैल्यू में भी खींचना होता है। इसे हमें क्या करना होता है, प्रेजेंट वैल्यू में खींचना होता है, क्योंकि स्टॉक तो ऑलरेडी प्रेजेंट वैल्यू में स्टॉक का प्राइस, पर एक्सरसाइज प्राइस तो फ्यूचर में, इसलिए हमें इसे प्रेजेंट वैल्यू में खींचना होता है। तो अल्टीमेटली कॉल ऑप्शन का वैल्यू का फॉर्मूला क्या बनता है, ये बनता है कि आपका स्टॉक का प्राइस है, स्टॉक के प्राइस में एन डी वन लगाओगे आप, माइनस आपका जो एक्सरसाइज प्राइस है जिसे हम एक्स कहते हैं उस पर आप लगाओगे एन डी टू। लेकिन ये जो एक्सरसाइज प्राइस है ना, इसे प्रेजेंट वैल्यू में खींचना होता है, तो प्रेजेंट वैल्यू में हम यहाँ पर पता है कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग की मदद से खींचते हैं, इसलिए हम यहाँ पर लगाते हैं ई आर टी। तो आपका stock price minus exercise price से नॉर्मली आपका निकल के आता है कॉल ऑप्शन का वैल्यू। ऑब्वियसली बात है, स्टॉक का प्राइस 150 है, एक्सरसाइज प्राइस आपका अगर मान लो 120 है, तो आप बोलोगे ना थर्टी रुपीज ज्यादा है, तो आपका कॉल ऑप्शन का वैल्यू थर्टी रुपीज होगा, है ना। 120 एक्सरसाइज प्राइस है, उससे ज्यादा स्टॉक का प्राइस है, तो आपका बाकी का कॉल ऑप्शन का वैल्यू होगा। तो उसी तरीके से एस माइनस एक्स आपको एकदम दिमाग में रहेगा, सर एस में क्या लगाना है, एन डी वन लगाना है, एक्स में क्या लगाना है, एन डी टू लगाना है, लेकिन उसे प्रेजेंट वैल्यू में खींचना है। तो ये तो मुझे अब नहीं लगता अब आपको याद करना है, आपके दिमाग में खून में चला गया होगा N D one N D two, लेकिन ये प्रेजेंट वैल्यू में होगा। तो एस में एन डी वन लगाया और एक्स में लगाया एन डी टू, लेकिन ये प्रेजेंट वैल्यू में जाएगा। अब मुझे क्या निकालना है, अब मुझे निकालना है डी वन और निकालना है डी टू। तो डी वन आपको मुझे याद कराना पड़ेगा, है ना, इसको आपको याद करना पड़ेगा, ये लर्न करना ही है, आप इसको मेरे साथ साथ लर्न करना। क्या होगा, natural log S by X, S यानी स्टॉक का प्राइस, एक्स यानी स्ट्राइक का प्राइस, और एस के बाद ही तो एक्स आता है, तो एस पहले वाला अल्फाबेट में जो पहले क्या आएगा एस आएगा, उसके बाद एक्स आएगा, तो इसे याद रहेगा एस बाई एक्स। तो L N S by X होगा, प्लस हम क्या करते हैं आर प्लस आधा point five sigma square टी लेते हैं। और नीचे पता है क्या लेते हैं, नीचे भी आपको याद हो जाएगा, ऊपर से याद हो जाएगा। देखो यहाँ पर सिग्मा स्क्वायर लिया ना, नीचे सिर्फ सिग्मा लेना, सिग्मा स्क्वायर मत लेना, नीचे सिर्फ सिग्मा लेना। तो अगर सिग्मा स्क्वायर की जगह नीचे आप सिर्फ, सिर्फ सिग्मा लोगे तो टी की जगह भी आपको रूट टी लेना पड़ेगा। तो एग्जाम में आपको याद आएगा, न्यूमरेटर से अपने आप डिनोमिनेटर याद आएगा। हाँ, ऊपर वाला अगर याद कर लिया तो सिग्मा स्क्वायर की जगह सिग्मा आएगा, तो जब सिग्मा स्क्वायर की जगह सिग्मा लिया तो टी की जगह भी टी का पावर वन बाई टू यानी रूट टी ले लेंगे। ये हमने समझ लिया। अब सर डी क्या हो, डी टू क्या होगा, डी टू एकदम सिंपल है, D one minus denominator, D one minus denominator ऐसे याद रखोगे, D one minus denominator, denominator क्या ये वाला सिग्मा रूट टी, तो ये अपने आप याद होगा। डी टू अपने आप ही याद हो गया सर, क्या डी वन माइनस डिनोमिनेटर, बात खत्म, ये हमें याद हो गया। और सर डी वन भी याद हो रहा है, natural log S by X plus हमें आर लेना, आर क्या है, इंटरेस्ट रेट है, आर प्लस आधा पॉइंट फाइव सिग्मा स्क्वायर टी, और नीचे सिग्मा स्क्वायर की जगह सिग्मा और टी की जगह रूट टी, तो ये वाला आ गया अपने आप, ये वाला भी अपने आप याद हो जाएगा। तो मेहनत थोड़ी सी इसी में याद करने में, बाकी कहीं पर भी मेहनत नहीं, ये भी याद हो रहा है और ये तो अपने आप ही हो गया सर, खून में चला गया डी वन माइनस डिनोमिनेटर, बात खत्म। अब इसको हम क्या करेंगे, इसकी वैल्यू हम लिखेंगे। तो देखो L N S by X की अगर मैं बात करूँ, पहले मैं ये लिखता हूँ, एस का वैल्यू हमें देखो दिया हुआ है एट्टी और एक्स का वैल्यू दिया हुआ है सेवेंटी फाइव, 80 डिवाइडेड बाय 75, पहले मैं इसको ही तोड़ता हूँ। तो देखो 80 डिवाइड बाय 75 कितना होता है, 80 डिवाइडेड बाय 75 अगर आप देखोगे तो ये आएगा एल एन 1.0667, और आपको पता है इसका वैल्यू में दिया हुआ है, ये देखो एल एन 1.0667 का वैल्यू दिया हुआ है 0.0646। तो आपका आराम से एक बार एक पार्ट करना, एक पार्ट हमने सल्टा लिया। अब प्लस हम क्या करेंगे, आर का वैल्यू बैठाएंगे, आर यानी इंटरेस्ट रेट 12%, 12% यानी 0.12 प्लस 0.5 सिग्मा स्क्वायर है, सिग्मा आपको एस डी स्टैंडर्ड डेविएशन दिया हुआ है 0.40, वेरिएंस दे तो समझ जाना, वेरिएंस नहीं एस डी लेना है, वेरिएंस दे तो डायरेक्ट लेना, स्क्वायर मत करना। तो 0.40 स्क्वायर लेंगे और टाइम पीरियड कितना है हमारा, 6 महीना है, यानी सिक्स बाई ट्वेल्व ले लेंगे हम यहाँ। तो एक बार ये याद हुआ फिर तो वैल्यू बैठाना और कुछ भी नहीं करना आपको। और नीचे क्या लेना, सिग्मा यानी 0.40 लेंगे और इंटू रूट टी है, तो टी क्या है सिक्स बाई ट्वेल्व हो जाएगा हमारा। ये हमने कर लिया। अब फिर हम क्या करेंगे, नीचे हम वैल्यू 0.12 है, अब बताओ 0.40 स्क्वायर इंटू 0.5 कितना होता है, 0.4 इंटू 0.4 इंटू 0.5, 0.08 होता है। तो ये आ गया 0.08 और ये सिक्स बाई ट्वेल्व को मैं 0.5 कह सकता हूँ, ये 0.5 आ गया मेरा। और नीचे वाला का वैल्यू क्या होगा, कैलकुलेटर में कर लेते हैं, सिक्स बाई ट्वेल्व कितना होता है, 0.5 होता है, 0.5 को रूट कर लिया, 0.7071 इंटू 0.4 कर लिया, सीधा मेरा 0.2828 का आंसर आ रहा है। मैं सीधा बैठा रहा हूँ, 0.2828 मेरा सीधा आंसर आ गया। फिर ऊपर अब देखो यहाँ पर कितना आ रहा है, 0.20 इंटू 0.5 करोगे 0.10 आएगा। ये ये तो मैथ से बस 0.2828 आ गया। तो इसका वैल्यू हम क्या लिखेंगे, 0.1646 डिवाइडेड बाई 0.28 0.28, इसका वैल्यू आएगा 0.1646 डिवाइडेड 0.28 0.28, कितना आ गया 0.5820 आ गया ये। तो ये मेरा वैल्यू आ गया। अब इधर तो ये वाला टेंशन ही नहीं है, ये तो एकदम सिंपल सी बात है। डी टू क्या बोला मैंने, डी वन माइनस डिनोमिनेटर, तो डी वन मैंने निकाल लिया 0.5820, और माइनस डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर ये रहा, ये रहा डिनोमिनेटर, तो ये तो खून में चला गया। D one minus denominator point two eight point two eight two eight आ गया आपका, यानी point five eight two zero minus point two eight two eight हमारा आ चुका है, यानी point two double nine two हो गया हमारा। तो देखो ये वाला वैल्यू हमने निकाल लिया डी वन का और डी टू का, सॉरी, और ये वाला मैंने डी वन का वैल्यू निकाल लिया। मैं फिर से एक बार दो मिनट लूंगा आपको याद कराने के लिए, क्योंकि मेरे साथ साथ ही आप याद कर लोगे, ये बात खत्म। यहाँ पर मैंने बोला स्टॉक में लगा देना N D one, strike price में लगा देना एन डी टू, तो उससे अपने आप ही आ जाएगा फॉर्मूला। एस में लग गया एन डी वन और एक्स में स्ट्राइक प्राइस में लग गया एन डी टू। बस एक्स को प्रेजेंट वैल्यू में खींचना है, इसलिए मैंने ई आर टी लिया, तो अपने आप ही खून में गया मेरे ये। फिर अब अगर मैं डी वन की बात करूं एग्जाम में, natural log S by X, S पहले आता है एक्स पहले आता है, यानी stock price by strike price, natural log stock price by strike price हो गया। प्लस बस ये याद करना है, आर प्लस आधा sigma square T, T bracket के बाद बाहर आएगा, आर प्लस आधा सिग्मा स्क्वायर टी, और नीचे क्या आएगा, सिग्मा स्क्वायर की जगह सिग्मा, टी की जगह रूट टी, दोनों का मतलब स्क्वायर रूट टाइप हो गया आपका। सिग्मा स्क्वायर की जगह सिग्मा हो गया, स्क्वायर रूट करने पर टी का रूट टी हो गया हमारा। और उधर क्या होगा, डी टू तो खून में गया, डी वन माइनस डिनोमिनेटर, तो डी वन मैंने निकाला ये रहा और डिनोमिनेटर मेरा ये रहा, इसका वैल्यू करा। तो ये बताओ आराम से फटाफट से मुझे कमेंट करके बताओ सर कि हम डी वन डी टू संभालेंगे? जी हाँ आराम से संभालेंगे, हमें बस ये वाला पार्ट थोड़ा सा दिमाग में डालना, खून में डालना। सर एक बार और बोल दो डी वन, डी वन क्या था, natural log stock price by strike price हो गया। प्लस हम लेंगे क्या, R plus point five, R plus आधा सिग्मा स्क्वायर टी पूरा डिवाइड बाई क्या होगा नीचे, ऊपर से अपने आप ही आ जाएगा सिग्मा स्क्वायर का आधा सिग्मा और टी का आधा रूट टी, तो अपने आप ही आ गया मेरा ये। और इधर तो डी टू यानी डी वन माइनस डिनोमिनेटर, इतना कर लिया, बात खत्म। अब प्रॉब्लम क्या देखो, मुझे डी वन नहीं, मुझे एन डी वन चाहिए और एन डी टू चाहिए। तो यहाँ पर प्रॉब्लम है, अब मुझे चाहिए एन डी वन और मुझे चाहिए एन डी टू। तो मैंने डी वन डी टू तो निकाल लिया, मतलब अब मुझे N point five eight two zero चाहिए और मुझे एन चाहिए इधर कितना, point two double nine two, इसकी वैल्यू मुझे चाहिए। तो इसके लिए मुझे डिस्ट्रीब्यूशन टेबल का यूज करना पड़ेगा। अब मैं ही आपको फटाफट से बता देता हूँ क्या करना है आपको। देखो अगर आपको सीधा ऊपर लिखा हुआ है क्यूमुलेटिव एरिया तो सीधा उसी वैल्यूज का इस्तेमाल करना है। क्या क्यूमुलेटिव एरिया लिखा हुआ रहेगा तो सीधा उसी वैल्यूज का इस्तेमाल करना है, लेकिन अगर वन टेल लिखा हुआ रहेगा तो उसको वन से माइनस करोगे। सर तीन बात हो सकती है। पहला, अगर क्यूमुलेटिव एरिया दिया हुआ है सीधा उसका यूज करेंगे, अगर क्यूमुलेटिव एरिया दिया हुआ नहीं तो क्यूमुलेटिव एरिया निकालेंगे। वो कैसे निकालेंगे, अगर वन टेल दिया हुआ है तो वन से माइनस कर देंगे, वन से माइनस कर देंगे, हमारा क्यूमुलेटिव एरिया आएगा। तो देखो यहां पर वन टेल दिया हुआ है तो मैंने इन सबको वन से माइनस किया, one minus point four zero one three मेरा ये वैल्यू आ गया, one minus point three eight two one मेरा ये वैल्यू आ गया, ऐसे करके मेरा ये वैल्यू आ गया। कितनी बार यहाँ पर टू टेल भी दिया हुआ रहता है, तो टू टेल को पहले वन टेल बनाओ यानी डिवाइड बाय टू करो। तो अगर टू टेल दिया हुआ रहेगा तो पहले डिवाइड बाय टू करके उसको वन टेल बनाओ, फिर वन से माइनस करो। सिंपल सी बात, एकदम याद होगा। क्यूमुलेटिव एरिया सीधा करेंगे, वन टेल दिया हुआ रहेगा वन से माइनस करेंगे, टू टेल दिया हुआ रहेगा पहले वन टेल पे पहुंचाएंगे डिवाइड बाय टू करके, फिर वन से माइनस कर देंगे, मेरा क्यूमुलेटिव एरिया आ गया।
अब मुझे क्या करना है, मुझे, मैंने ये भी समझ लिया। अब मुझे चाहिए point five eight two zero का value, N point five eight two zero का वैल्यू। पर देखो यहाँ पर एन जो नंबर ऑफ दिया हुआ है आपका point two five, point three zero, point five five, point six zero का दिया हुआ है, पॉइंट फाइव एट टू जीरो का दिया हुआ नहीं, तो आपको आता है, हम करते थे ना इंटरपोलेशन एक्स्ट्रापोलेशन, वैसे करेंगे। तो देखो पॉइंट फाइव फाइव का वैल्यू दिया हुआ है एन, पॉइंट सिक्स जीरो का वैल्यू दिया हुआ है point seven zero double eight, point seven two five seven, तो मैंने वही इस्तेमाल किया। देखो पॉइंट फाइव फाइव का वैल्यू दिया हुआ है point seven zero double eight, point six zero का वैल्यू दिया हुआ है पॉइंट सेवन टू फाइव सेवन, है ना। ये दोनों वैल्यू का मैंने इस्तेमाल किया। कैसे निकाला, वन माइनस ये सारा कर दिया मैंने, मेरा वैल्यू आ गया, बात खत्म। तो ये आने के बाद अब तो आराम से आपने कितना किया है, यानी point five five, point six zero, इन सब का वैल्यू मैंने बैठा दिया यहाँ पर, ठीक है, इन सब का वैल्यू बैठा दिया। अब इंटरपोलेशन में क्या करूंगा, मैं देखूंगा इधर गैप पॉइंट जीरो फाइव का है, इधर gap point zero one six five, point zero one six nine का है, मतलब पॉइंट जीरो फाइव का गैप होने पर पॉइंट जीरो वन सिक्स इधर गैप है, पॉइंट जीरो फाइव का गैप होने पर पॉइंट जीरो वन सिक्स नाइन इधर गैप है। हमें गैप कितना चाहिए, हमें पॉइंट फाइव फाइव से पॉइंट फाइव एट टू जीरो पे पहुंचाना है, क्योंकि हमें वैल्यू चाहिए पॉइंट फाइव एट टू जीरो की वैल्यू चाहिए हमें। तो यानी हम बोलेंगे गैप कितना है, पॉइंट जीरो थ्री टू जीरो का गैप हमें फुलफिल करना है। तो पॉइंट जीरो फाइव में अगर ये वैल्यू है तो वन में क्या वैल्यू होगा, point zero one six nine divide by point zero five. तो पॉइंट जीरो थ्री टू जीरो में क्या होगा, इसी पे मल्टीप्लाई कर दो पॉइंट जीरो थ्री टू जीरो, ये वाला वैल्यू आ जाएगा। तो ये जो मेरा वैल्यू आया, अब मैं क्या करूंगा, मैं कहूंगा पॉइंट फाइव फाइव में ये वैल्यू है और रिमेनिंग point zero three two zero में ये वाली वैल्यू है। तो ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू को हम प्लस कर देंगे, यानी ये रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, पॉइंट फाइव फाइव को, और ये रिप्रेजेंट कर रहा है पॉइंट जीरो थ्री टू जीरो को, बन गया point five eight two zero, point seven one nine six मेरा वैल्यू आ गया, यानी इसका वैल्यू मेरा आ गया point seven one nine six, बस बात खत्म। अब एन डी टू की बात करेंगे, सेम वैसे एन डी टू में करेंगे। देखो N point N point two nine nine two का मुझे वैल्यू निकालना है, ये ना पॉइंट टू नाइन नाइन टू का मुझे वैल्यू निकालना है। मैं बोलूंगा पॉइंट टू फाइव का वैल्यू दिया हुआ है, पॉइंट थ्री जीरो का वैल्यू दिया हुआ है, मुझे तो चाहिए पॉइंट टू नाइन नाइन टू का, यानी डिफरेंस कितना, इतना का मुझे डिफरेंस का और चाहिए। तो मैं कहूंगा पॉइंट जीरो फाइव के गैप में पॉइंट जीरो वन नाइन टू है, तो आपका वन में कितना होगा, point zero one nine two divide by point zero five. तो आपका ये जो गैप है पॉइंट जीरो फोर नाइन टू, इसमें कितना वैल्यू आएगा, ये पॉइंट जीरो वन एट नाइन आ गया। तो अब मैं क्या बोलूंगा, मैं कहूंगा पॉइंट टू फाइव में तो ये वैल्यू है, मैंने ये ले लिया, और बाकी का पॉइंट जीरो फोर नाइन टू का वैल्यू ये रहा। तो ये लेके मैंने पॉइंट सिक्स वन सेवन सिक्स भी निकाल लिया इसका वैल्यू, पॉइंट सिक्स वन सेवन six भी मैंने इसका वैल्यू निकाल लिया। तो बात खत्म, यानी कुछ नहीं करना। ये करने के बाद अब आपका खत्म। मैं आपको फटाफट आगे रिवाइज भी करा दूंगा, टेंशन की कोई बात नहीं। अब देखो, अब आपको कॉल की वैल्यू निकालनी है, तो ये तो मैंने आपको खून में डाल दिया था। स्टॉक के प्राइस में एन डी वन लगाना है, स्ट्राइक प्राइस में एन डी टू लगाना है, लेकिन इसका प्रेजेंट वैल्यू, तो ये प्रेजेंट वैल्यू को आप सेपरेटली बाद में करना, अलग से इसमें डालोगे तो धज्जियां उड़ जाएगी। आप ईआरटी को अलग से ही करना, इससे आपका स्टेप्स बचेगा और आपका टाइम बचेगा। तो देखो ईआरटी हम कैसे लिखेंगे, ई आर आर क्या इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट रेट दिया हुआ है इसमें ट्वेल्व परसेंट, ट्वेल्व परसेंट यानी पॉइंट वन टू, और टाइम दिया हुआ है छह महीने का। तो देखो E point one two into six by twelve ले लिया मैंने, ई पॉइंट जीरो सिक्स आया, और ई पॉइंट जीरो सिक्स आपके क्वेश्चन में गिवन है, आप देख लो वन पॉइंट जीरो सिक्स टू आपके क्वेश्चन में गिवन है, ये देखो ई पॉइंट जीरो सिक्स टू आपके क्वेश्चन में गिवन है, ई पॉइंट जीरो सिक्स का वैल्यू one point zero six two, तो बात खत्म। अब देखो स्टॉक का प्राइस तो 80 हमें पता ही था, एन डी वन तो मैंने अभी निकाला था, पॉइंट सेवन वन नाइन सिक्स मैंने वैल्यू डाल दिया, एक्स का वैल्यू 75 क्वेश्चन में दिया हुआ था, ई आर टी जस्ट अभी अभी निकाला, और एन डी टू का वैल्यू हमने अभी डिटरमाइन कर लिया। तो सब वैल्यू डिटरमाइन करने पर हमारा कॉल ऑप्शन का वैल्यू आ गया, बस बात खत्म, सोल्यूशन खत्म। तो इतना ही तो था। कितना समय लगा मैं, आई थिंक हार्डली पंद्रह मिनट लगा मैं, पंद्रह मिनट में हमने पूरा, पंद्रह मिनट भी नहीं लगा, हमने पंद्रह मिनट में पूरा का पूरा क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। तो अब क्या बताओ, एक बार समझ में आया तो फटाफट रिवाइज करा, तो फिर बाद में पुट का भी बात बताऊंगा आपको छोटा सा। पर अभी मैं फिर से आपको बताना चाहता हूँ एग्जाम में क्या करना, बोला सर एस में एन डी वन लगेगा और एक्स में एन डी टू लगेगा, लेकिन एक्स में प्रेजेंट वैल्यू होगा, तो इसलिए आपका S N D one, S आपका क्या हो जाएगा, एन डी वन हो जाएगा, और एक्स मेरा क्या आएगा, divide by E R T N D two होगा। ये मेरा फॉर्मूला बना। डी वन डी टू कैसे निकालूंगा, डी वन मेरे खून में जा रहा है, natural log S by X plus क्या करेंगे, R plus point five sigma square T, नीचे आएगा सिग्मा और टी की जगह रूट टी आएगा, और डी टू क्या होगा, डी वन माइनस डिनोमिनेटर। तो ये अब ये होते ही मैंने क्या किया, इसको तोड़ा और मैंने वैल्यू निकाल लिया, डी वन डी टू का वैल्यू निकाला, पर मुझे तो N D one N D two का वैल्यू चाहिए, तो मैंने डिस्ट्रीब्यूशन टेबल का इस्तेमाल किया। तो अब मुझे यहाँ पर क्यूमुलेटिव एरिया निकालना है, तो क्यूमुलेटिव एरिया डायरेक्ट दिया हुआ रहता तो कोई बात नहीं, मुझे दिया हुआ वन टेल का वैल्यू, तो मैंने वन माइनस ये किया तो मेरा क्यूमुलेटिव एरिया आ गया। अगर टू टेल दिया हुआ रहता तो मैं पहले डिवाइड बाय टू करता, उसके बाद मैं वन से माइनस करता, मेरा क्यूमुलेटिव एरिया आ जाता। अब देखो point five eight two zero इन दोनों के बीच में फॉल करता है, तो मैं ये दोनों वैल्यूज के बीच का कोई वैल्यू होगा, मुझे इतना पता है ये दोनों के कोई बीच का वैल्यू होगा, और हमारा आया भी था पॉइंट सेवन वन नाइन सिक्स, इन दोनों के बीच का वैल्यू, वो इंटरपोलेशन करके हमने निकाला। यहां पर भी इन दोनों के बीच का वैल्यू होगा, वो पॉइंट सिक्स वन सेवन सिक्स आया था आई थिंक। हाँ ये देखो दोनों के बीच का वैल्यू हमने निकाल लिया इंटरपोलेशन करके, ये वैल्यू निकालते ही हमारा काम खत्म। और ये तो आपका बस एक्स्ट्रा से मेहनत है, तो ब्लैक सोल्स का काम ही नहीं है। ये दोनों करने के बाद हमें क्या करना है, हमें कॉल का वैल्यू अब वैल्यू पुट करना है। Stock N D one N D one निकाल लिया, strike price N D one N D two, strike price में एन डी टू लगाया वो भी निकाला हुआ है, और ई आर टी तो मैंने अलग से निकाला, निकाल के बैठा है, मेरा कॉल का वैल्यू आया। बताओ फटाफट से समझ में आया कि नहीं है, एकदम खून में गया कि नहीं गया? अब एक बार फटाफट रिवाइज करोगे खून में जाएगा आपका। अब देखो अगर बाई चांस एग्जाम में पुट ऑप्शन आ जाए तो उल्टा कर देना, उल्टा कर देना। उल्टा करने का मतलब देखो हमने वहां पर क्या बोला था, एस में एन डी वन लगेगा मैंने कहा था, और एक्स में मैंने कहा था एन डी टू लगेगा, मैंने ये समझाया था। आपको अभी भी ये करना है, आपको बस लेफ्ट में लिखना है एक्स में N D one N sorry रुक जाओ, आपको यहां पर भी ये करना है, बस आपको करना है क्या पता है, एन डी वन की जगह one minus N D one करना है और एन डी टू की जगह वन माइनस एन डी टू करना है।
समझ में? आपको यही करना है, एन डी वन की जगह वन माइनस एन डी वन करना है पुट ऑप्शन में। कॉल ऑप्शन में तो एन डी वन था, लेकिन पुट ऑप्शन की अगर बात आएगी तो एन डी वन की जगह वन माइनस एन डी वन कर देना और एन डी टू की जगह वन माइनस एन डी टू कर देना, और एक्स को प्रेजेंट वैल्यू में खींचना। बस मुद्दा क्या है, ये चला जाएगा लेफ्ट साइड में और ये चला जाएगा राइट साइड में और आपका माइनस हो जाएगा, क्योंकि पुट ऑप्शन उल्टा रहता है ना, कॉल ऊपर का भाव होता है, पुट नीचे का भाव होता है, तो ये उल्टा हो जाएगा, बस बात खत्म। तो इतना ही आपको करना है। यानी आप देखिए एस मैंने राइट साइड में लिखा, N D S N D one होता है, एस की जगह मैंने वन माइनस एन डी वन लिखा, और एक्स में एन डी टू होता है, एन डी टू की जगह मैंने वन माइनस एन डी टू किया, और ई आर टी तो हमें पता ही प्रेजेंट वैल्यू में स्ट्राइक प्राइस को प्रेजेंट वैल्यू में लाना होता है, एस को कभी भी हम प्रेजेंट वैल्यू में नहीं लेके आते। बाकी सेम तरीका, N D two N D one का वैल्यू तो सेम वैसे ही निकालोगे और वो वैल्यू पुट करोगे। आप चाहो तो इसमें भी पुट कर सकते हो, जो एन डी वन का वैल्यू आपने निकाला, जो एन डी टू का वैल्यू निकाला, वो सारा वैल्यू पुट करोगे तो पुट ऑप्शन आपका अपने आप ही आ जाएगा, क्योंकि N D one N D two आपने निकाल रखा हुआ है, ई आर टी भी आपने निकाल रखा हुआ है, सब कुछ निकाल रखा हुआ है, बस वैल्यू आपको पुट करना है। बताओ फटाफट से खत्म हुआ कि नहीं हुआ, समझ में आया कि नहीं आया? एक बार अगर समझ में आया तो लाइक करके जाना, मुझे पता चल जाएगा कितने बच्चों को समझ में आया, और डिसलाइक भी करके जाना तो ये भी पता चल जाएगा कितने को समझ में नहीं आया। बट मैं मानता हूँ मैंने यहाँ पर कोई लॉजिक नहीं दिया, ऐसे मैं लॉजिक के साथ पढ़ाता हूँ, पर मेरा भी पर्पस है कल का एग्जाम आपका सही कर देना अगर आपका बाई चांस ही क्वेश्चन है तो। फटाफट से बताओ समझ में आया? डन, ठीक है, फटाफट से बताओ समझ में आ गया, आराम से कर लोगे अभी, है ना? वन टेल आए, टू टेल आए, क्यूमुलेटिव एरिया आराम से संभालोगे, एक बार बता दो मुझे फटाफट, फिर मैं अलविदा कहता हूं आप लोगों को, ज्यादा समय मैं नष्ट नहीं करूंगा अभी मैं। समझ में आ गया ना एकदम अच्छे से सबको? ना नहीं आया है ना? समझ में आया एकदम अच्छे से? चलो तो आई थिंक आप सभी को समझ में आ गया। अगर जरूरत पड़े तो फिर से एक बार रिवाइज कर देना, ये क्वेश्चन आपका खत्म हो जाएगा, डन। एंड अभी हम tata bye bye and hope so आपका एग्जाम अच्छा हो। हाँ, इंटरपोलेशन फॉर्मूला लगाओ, जो भी लगाओ करके आप कर सकते हो, ठीक है। चलो बाय बाय एवरीवन, हम ज़्यादा इस वीडियो को लंबा नहीं खींचते अभी।